हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ एक और दूसरा चैनल है FREE Stock Market Classes, अगर आप चाहो तो इस चैनल को भी फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज है सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए, आप चाहो तो उनको भी कवर यहाँ पे कर सकते हो। तो चले दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। इस वीडियो में अगर हम लोग बात करें दो से तीन दिग्गज स्टॉक्स की बात करने वाले, अभी ये दिग्गज स्टॉक्स कौन से हैं तो chemical सेक्टर से। आप सभी लोगों को पता है chemical इंडस्ट्री बहुत ही कमाल की रहती है। प्लस मतलब देखा गया तो चाइना से रिलेटेड जो भी चीज़ें हम लोग को होती हुई देखने को मिल रही, उसके बाद जो chemical का जो फोकस है इंटरनेशनल बाजार का, वो इंडिया की ओर ज़बरदस्त हम लोग को पिछले कई टाइम से देखने को मिल रहा है। आने वाले समय में भी जो डिमांड है यहाँ पे इंडिया से रिलेटेड वो और भी ज़बरदस्त यहाँ पे रहने वाला है। एंड इससे रिलेटेड ज़्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं, कितने सारे chemical कंपनीज ने capex अनाउंस किया है, आप जाकर रिपोर्ट्स को भी पढ़ सकते हो या फिर मेरे वीडियोस को भी देख सकते हो। हाल ही में मैंने वीडियो भी बनाया था, सात हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का capex यहाँ पे कंपनी ने अनाउंस किया है। कुछ कंपनी ने इसके पहले capex अनाउंस किया था, उसके बाद एक और बार capex अनाउंस किया। मतलब यहाँ पे उनको पता है कि आने वाले समय में बड़ी अपॉर्चुनिटी chemical इंडस्ट्री में आने वाली है। एंड तभी ऐसा नहीं होना चाहिए कि कोई अगर आएगा एंड बोलेगा कि हमें इतना इतना डिमांड है और हमारा उतना मतलब सप्लाई करने का कैपेसिटी ही ना हो, तो इसलिए कंपनी अपनी कैपेसिटी बढ़ाने के लिए capex करके यहाँ पे बैठ रही है। एनीवेज सो दोस्तों यहाँ पे हम लोग दो से तीन दिग्गज chemical की बात करेंगे तो एक एक कंपनी को अभी हम लोग स्टडी कर लेते हैं। सबसे पहले chemical की कंपनी है, चार हज़ार दो सौ रुपये पे चलने वाले नाम के साथ शुरुआत कर लेते हैं, नवीन फ्लोरिन इंटरनेशनल लिमिटेड। यस, अगर आप इस चैनल से पहले से ही जुड़े हुए हो तो अगर आप चाहो तो देख सकते हैं ये कंपनी को हम लोगों ने पहली बार कितने रुपए पे देखा था, मैंने लिंक ऊपर आई बटन पे दिया है, जाकर एक बार देख लेना, मतलब आपको पता चलेगा। अभी ये कंपनी मतलब वहाँ से हम लोग को ऑलरेडी तीन से चार गुना ज़बरदस्त सॉलिड जंप देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। इसका अर्थ ये नहीं कि कंपनी हमेशा के लिए बर्बाद हो गई करके, बट एक रिटर्न्स बनने के बाद, मतलब अगर आप पाँच साल का डेटा देखोगे तो 427% के रिटर्न्स बनने के बाद थोड़ा तो आराम करेगा कि नहीं, तो वैसे ही कुछ देखने को मिल रहा है। कंपनी ने गजब का यहाँ पे एक तरफा रैली दिखाया। अभी 4000 के लेवल से वो मतलब बहुत समय तक अगर आप चेक करोगे तो उसी लेवल पे हम लोग को रुकते हुए देखने को मिला। मतलब एक साल की बात करें तो आप चेक कर सकते हो केवल सात परसेंट की रिटर्न्स तो चल जाता है। मार्केट ऐसा ही चलता है दोस्तों, रोज रोज हर साल पे रिटर्न्स नहीं बनते हैं, बट जब बनते हैं तो कमाल के रिटर्न्स बनते हैं। नवीन फ्लोरिन इंटरनेशनल ये उसी प्रकार की कंपनी है। अगर मैं नवीन फ्लोरिन इंटरनेशनल की बात करूँ तो रिजर्व्स आप देख सकते हो उसको तेरह सौ, सोलह सौ, अठारह सौ करोड़ के रिजर्व्स है। लॉन्ग टर्म बोरिंग की बात करें तो जीरो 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 एंड अभी भी जीरो ही देखने को मिल रहा है। एंड शॉर्ट टर्म बोरिंग भी पहले भी जीरो, उसके पहले भी जीरो एंड आज भी जीरो ही देखने को मिल रहा है। मतलब प्योर डेप्ट फ्री कंपनी, जिसको हम लोग ऐसे ही शॉर्ट फॉर्म में पीडीएफ भी बोलते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे दोस्तों तो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट, जहाँ पे आप चेक कर सकते हो कंपनी के पास लगभग सत्तर से अस्सी करोड़ का कैश भी देखने को यहाँ पे मिल रहा है। नो डाउट आने वाले समय में कंपनी को और भी कैशेस की जरूरत यहाँ पे पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे अपनी कैपेसिटीज को यहाँ पे बढ़ाना है। तो डेफिनेटली नवीन फ्लोरिन इंटरनेशनल लिमिटेड आने वाले समय में और भी अच्छा परफॉर्मेंस करेगी, खास करके कंपनी गैसेस से रिलेटेड हम लोग काम करते हुए देखने को मिल जाती है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो कंपनी का जो मार्केट शेयर है वो फिलहाल केवल बीस हज़ार करोड़ का देखने को मिल रहा है, मतलब एक छोटी कंपनी है, मिड कैप कंपनी। ये मुझे लिखना इसलिए पड़ता है बिकॉज मिड कैप कंपनियां बीस तीस परसेंट नीचे आती है। अगर आप कंपनीज को बीस तीस परसेंट नीचे नहीं देख सकते तो फिर ऐसे कंपनी में जाने का कोई मतलब नहीं, क्योंकि जब नीचे आएगा तो आप एग्जिट ये फॉर्मूला लगाओगे तो फिर कैसे टिक पाओगे। ये कंपनी है तो फंडामेंटली मजबूत, एंड ऐसा नहीं कि फंडामेंटली मजबूत है मतलब कभी नीचे नहीं आएगी, डेफिनेटली आएगी, बट तभी आप लोगों ने उसको क्या करना होता है, होल्ड करना होता है, क्योंकि कंपनी के जो पैरामीटर्स है वो बहुत ही सॉलिड तरीके से हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। कंपनी के रिसेंटली नंबर्स को भी अगर आप देखोगे तो बहुत ही अच्छा खासा डिसेंट परफॉर्मेंस क्वार्टरली वाइज भी हम लोग को लगातार नाइन्टी के रेंज में देखने को यहाँ पे मिला है। एंड ओवरऑल अगर हम लोग कंपनी का पीएनएल भी देखेंगे तो बहुत ही सुंदर पीएनएल है, मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी आप चेक कर सकते हो, ऑपरेटिंग प्रॉफिट को भी देख सकते हो एक सौ बीस, दो सौ, देन उसके बाद धीमे धीमे करके अगर आप चेक करोगे नेक्स्ट साल से दो सौ, दो सौ के बाद दो सौ बीस, देन टू सिक्सटी एट, थ्री हंड्रेड, थ्री फिफ्टी, ऐसा करते करते कंपनी अभी नियर बाय चार सौ तक जाती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। सिमिलर वे आपको नेट प्रॉफिट भी उसी प्रकार का देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। थोड़ा सा अगर मैं और नीचे आ जाता हूँ तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी आपको देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे प्रमोटर के पास थर्टी परसेंट की होल्डिंग है। एफआईएस की बात करें तो बीस परसेंट, डीआईएस की बात करें तो बाईस परसेंट, पब्लिक की बात करें तो ट्वेंटी सेवन परसेंट। तो बहुत पुरानी कंपनी है, डिसेंट कंपनी है, रेप्यूटेड कंपनी है। तो जरा आप चाहो तो नवीन फ्लोरिन इंटरनेशनल लिमिटेड इस कंपनी के बारे में जितना हो सके स्टडी कर सकते हैं। ये मेरा कोई डायरेक्ट रिकमेंडेशन नहीं है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों सेकंड कंपनी जिसका नाम है S R F limited. Yes, S R F की भी अगर हम लोग बात करें, ये भी हम लोगों के लिए कितना बड़ा मल्टीबैगर बन चुका है इसका आप अंदाजा लगा सकते हो। ये पच्चीस सौ छब्बीस सौ के आसपास, मतलब सत्ताईस सौ के आसपास यहाँ पे चल रहा था, तभी हम लोगों ने इसको देखा था। एंड उसके बाद यहाँ पे आज ये कंपनी आप लोगों को कितने पे देखने को मिले, तेईस सौ। तो बहुत सारे लोगों को यही लगा होगा कि पच्चीस सौ छब्बीस सौ से स्टॉक नीचे आया, तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कंपनी दस हज़ार तक चली गई थी एंड उसके बाद दो हज़ार इक्कीस में कंपनी ने एक के बदले चार शेयर्स यहाँ पे दे दिए, मतलब बोनस शेयर यहाँ पे दिया था। इसलिए ये कंपनी अभी आप लोगों को दो हज़ार के रेंज में देखने को मिल रही है, वरना ये स्टॉक इस लेवल पे देखने को यहाँ पे नहीं मिलता था। पाँच साल के इसके भी रिटर्न्स चेक करोगे तो पाँच सौ परसेंट से भी ज़्यादा के रिटर्न्स है, मतलब छः छः गुना पैसा यहाँ पे कर कर बैठे हुए हैं। एंड आप चेक कर सकते हैं कंपनी में भी सेम पैटर्न है, इतनी ज़बरदस्त तेजी एंड उसके बाद अभी थोड़ा विश्राम कर रहा है, आराम कर रहा है, कंसोलिडेशन फेज में देखने को मिल रहा है। एक साल के इसके भी रिटर्न्स कितने हैं, बिल्कुल सेम जैसे कि नवीन फ्लोरिन के थे, सात से साढ़े सात परसेंट के रिटर्न्स। तो क्या ये भी कंपनी खराब हो गई? ऐसा बिल्कुल भी नहीं। बहुत सारे लोग रिटर्न्स देखकर एंटर कर लेते हैं जब ये स्टॉक ऑलरेडी पाँच सौ परसेंट भागा है, इसलिए उन्होंने खरीद लिया है। तो दोस्तों पाँच सौ परसेंट ये एक दिन में नहीं भागा है, साइड में देख लेना, पाँच साल की रनिंग है ये। तो इसलिए एस आर एफ में अगर आप जा रहे हो तो डेफिनेटली आप यहाँ पे लंबी अवधि के लिए होल्ड कर लेना, क्योंकि इसी कंपनी ने दो बार capex अनाउंस किया है। पहली बार भी किया था, अभी हाल ही में एक और बार capex अनाउंस किया। मतलब कंपनी जानती है, मानती है कि एक बहुत बड़े ऑर्डर्स यहाँ पे भविष्य में आने वाले हैं एंड उसी के लिए कंपनी अभी से खुद को प्रिपेयर करने की पूरी कोशिश करे ताकि अपॉर्चुनिटी चली ना जाए। देन अगर हम लोग बात करेंगे कंपनी के बैलेंस शीट भी स्ट्रॉन्ग है, साढ़े चार हज़ार, सवा छः हज़ार एंड अभी सवा सात हज़ार करोड़ के रिजर्व से। कर्जे की बात करें तो ठीक है, कंपनी के और ग्यारह सौ से बारह सौ करोड़ का कर्जा है, बट जैसे मैंने बताया कर्जा होना कोई गलत बात यहाँ पे नहीं होती है। कर्जे का सही तरीके से इस्तेमाल अगर हो रहा है तो कंपनी अच्छी तरीके से बिजनेस को रन कर लेती है, जो कि एसआरएफ अच्छी तरीके से कर रहा है। कैश की बात करें तो तीन करोड़ का कैश भी देखने को मिल रहा है। सो एसआरएफ की बात करें, अभी की कंपनी ने 1970 में इसके यहाँ पे शुरुआत हुई थी एंड अलग अलग सेक्टर में आप लोगों को काम करते हुए देखने को मिल जाता है, जैसे कि स्पेशलिटी chemical है, पैकेजिंग फिल्म्स की बात करें, टेक्निकल टेक्सटाइल की बात करें, राइट, तो उसमें ये कंपनी काम करते हुए देखने को मिल जाती है। सत्तर हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का मार्केट कैप फिलहाल तो कंपनी का देखने को मिल रहा है। बोनस तो दिया है बट कंपनी भविष्य में स्प्लिट भी दे सकती है क्योंकि दस का फेस वैल्यू देखने को मिल रहा है। अभी इसके चलते खरीदना नहीं होता है बट जस्ट एक बोलना, मतलब नॉर्मल बात बोलनी होती है, वो मैंने आप लोगों के सामने रख दी है। कंपनी के रिसेंटली क्वार्टर के नंबर्स भी हम लोग को अच्छे ही देखने को मिले हैं एंड कंपनी का पीएनएल भी अगर आप देखोगे तो अच्छा खासा ही ग्रो होते हुए देखने को मिल रहा है। पहले दो दो हज़ार करोड़ के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में रहता थी कंपनी, अभी तीन तीन साढ़े तीन हज़ार करोड़ के ऑपरेटिंग प्रॉफिट को कमा रही है। नेट प्रॉफिट भी वैसा ही है, पहले हज़ार बारह सौ के आसपास हुआ करता था, अठारह सौ, अभी बाईस सौ करोड़ के आसपास नेट प्रॉफिट जाते हुए देखने को मिल रहा है। तो एसआरएफ भी दमदार कंपनी है। यहाँ पर भी अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न को चेक करोगे तो प्रमोटर के पास ही फिफ्टी परसेंट होल्डिंग है, बचा हुआ फिफ्टी में से एफ I S बीस परसेंट ले गए, अप्रॉक्सीमेटली डी I S लेकर गए फोर्टीन परसेंट के आसपास एंड पब्लिक के पास सोलह सवा सोलह परसेंट की होल्डिंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो ये दोनों दिग्गज कंपनीज है, बहुत ही शानदार कंपनीज है। अगेन आप इनके बारे में डिटेल में स्टडी करने का विचार कर सकते हो। अभी आ जाते हैं तीसरे कंपनी के और जिसको देखकर बहुत सारे रिटर्न स्टार भागी जाएंगे क्योंकि उसका प्राइस है आठ हज़ार का, बट कंपनी कमाल के इस कंपनी में भी पाँच साल में वन नाइन्टी सिक्स परसेंट के रिटर्न दिया एंड इस कंपनी को हम लोगों ने तीन मतलब ढाई से तीन हज़ार के आसपास के रेंज में देखा था। तीन हज़ार हो सकता है, साढ़े तीन भी हो सकता है। अगर उसका भी मुझे लिंक मिला पुराने वीडियो का तो मैं ऊपर आई बटन पे दे दूंगा। तो वहाँ से भी हम लोगों की जो रिटर्न है तीन तीन गुना यहाँ पे होते हुए आराम से देखने को मिल चुके हैं। कंपनी का नाम है अतुल लिमिटेड। यस, मैं अतुल ऑटो की बात नहीं कर रहा हूँ, अतुल लिमिटेड ये chemical वाली कंपनी है। इसके भी रिजर्व देख सकते हो तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार, चार हज़ार दो सौ करोड़ के रिजर्व है। यहाँ पर भी कर्जा बिल्कुल लॉन्ग टर्म बोरिंग जीरो देखने को मिल रहा है, शॉर्ट टर्म बोरिंग सत्तर के आसपास है। एंड कैश की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे भी बीस करोड़ के आसपास का कैश देखने को मिल रहा है। इस कंपनी की भी साइज की बात करें तो ये भी एक मिड कैप साइज की कंपनी है। आठ हज़ार का शेयर देखकर ये मत सोच लेना कि कंपनी लार्ज कैप होगी करके, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर भी फेस वैल्यू अगर आप चेक करोगे तो दस का फेस वैल्यू देखने को मिल रहा है एंड कंपनी का शेयर प्राइस इतना ज़्यादा देखने को मिल रहा है, माइट भी कंपनी आने वाले समय में बोनस स्प्लिट जैसी चीज़ों का भी विचार कर सकती है। केमिकल्स की अगर हम लोग बात करें, अलग अलग सेगमेंट देखने को मिल जाते हैं। So dyes and pigment segment की अगर हम लोग बात करें तो इसमें Atul limited number one position पे काम करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। सो ज़रूर कंपनी बहुत ही कमाल की कंपनी, कंपनी का पीएनएल भी चेक करोगे तो नाइन्टी के रेंज में हुआ करता था, वन ट्वेंटी को क्रॉस किया, दो सौ को क्रॉस किया, तीन सौ को क्रॉस किया, चार सौ को क्रॉस किया एंड राइट now company छः सौ के रेंज में यहाँ पे आ चुकी है। सो बहुत ही कमाल का बिजनेस है इस कंपनी का भी। एंड शेयर होल्डिंग पैटर्न में चेक करोगे तो ये भी फोर्टी फाइव परसेंट प्रमोटर है, बचा हुआ फिफ्टी फाइव में से एफ I S के पास नौ से दस परसेंट, डी I S के पास तेईस परसेंट एंड पब्लिक के पास बाईस परसेंट की होल्डिंग है। तो तीनों कंपनी की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, ये तीनों के तीनों chemical इंडस्ट्री से जुड़ी हुई धाकड़ कंपनी है एंड तीनों कंपनी में ऑलरेडी हम लोग को कमाल के रिटर्न्स मिल चुके हैं। नवीन फ्लोरिंग चौदह सौ के आसपास था तभी हम लोगों ने देखा था। एस आर एफ की बात करें तो दो से ढाई हज़ार के आसपास था, उसके बाद वो दस हज़ार पे चला गया एंड अतुल लिमिटेड तीन हज़ार के आसपास था, जो कि अभी हम लोगों को लगभग दस हज़ार तक, मतलब तीन तीन गुना होते हुए देखने को मिले थे। तो ये तीनों कंपनी इसके पहले भी मैंने आप लोगों को स्टडी करने के लिए देते, तीनों कंपनीज के वीडियो की लिंक भी मैंने ऊपर आई बटन पे देने की कोशिश की है। अगर मुझे आ, मतलब प्रॉपरली लिंक मिली तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा।
तो बताने का मकसद क्या है, जिन्होंने भी निवेश किया होगा एंड होल्ड किया होगा उन्होंने पैसा कमाया है, जिन्होंने होल्ड नहीं किया होगा, मैं होल्ड की बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि 2020 में स्टॉक्स नीचे आए थे, सब लोगों ने माल को बेचा होगा एंड आज वो पछता रहे कि उनके 200, 200, 400, 400 परसेंट के रिटर्न्स चले गए। तो इसलिए दोस्तों स्टॉक में सिर्फ निवेश करके काम नहीं चलता है, उतना ही होल्ड करना पड़ता है, तभी जाके वो अपना इन्वेस्टमेंट वेल्थ के फॉर्म में बड़ा क्रिएट हो सकता है। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।